ओम नमः शिवाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल भक्ति की मूर्ति में स्वागत है। आज मैं karmon ka fal की kahani लेकर आई हूँ। एक बार की बात है, Bhagwan shiv और mata parvati घूमने निकले। वे संसार में अनेकों स्थानों पर घूम घूमे। घूमते घूमते mata parvati थक गई और भगवान से बोली, मैं थक गई हूँ, थोड़ा सा आराम कर लेते हैं। Bhagwan shiv बोले, ठीक है। दोनों एक पीपल के पेड़ के नीचे विश्राम करने लगते हैं। थोड़ी देर के बाद Bhagwan shiv करवट ले लेते हैं तो mata parvati की नजर वहां पड़ी जहां चींटियां ही चींटियां लाइन बनाकर जा रही थी। रास्ते में पड़े रेंगने वाले कीड़े को लगातार काट रही थी। बुरी तरह से चींटियां उस कीड़े पर चिपट रही थी, इसलिए कीड़ा अपनी मदद नहीं कर पा रहा था। कीड़े को बहुत अधिक वेदना हो रही थी कि कैसे कीड़ा अपनी रक्षा के लिए छटपटा रहा था। माता यह दृश्य देखकर परेशान हो गई कि कैसे उसकी मदद करूं। फिर उन्होंने Bhagwan shiv से कहा कि मैं इस कीड़े की मदद कैसे करूं, भगवान आप उस कीड़े की मदद करिए। जब Bhagwan shiv ने उस कीड़े को देखा तो पार्वती को समझाने लगे कि इस कीड़े पर से अपना ध्यान हटा लो, क्योंकि यह पीड़ा में नहीं बल्कि अपने कर्मों का फल भोग रहा है। पार्वती माता एक कोमल हृदय की थी। वे उस कीड़े को देखकर बड़ी बड़ी दुखी हुई। वे लगातार भगवान से प्रार्थना करती रही और शिव भी माता को बार बार समझाते रहे कि पार्वती वो अपने कर्मों का फल भोग रहा है। अब Bhagwan shiv mata parvati को दूसरे स्थान पर ले जाने लगे, जिससे माता का ध्यान इधर से हट जाए। लेकिन माँ तो जिद पकड़कर बैठी थी। वे बोली, जब तक इसकी पीड़ा नहीं मिटेगी मैं अन्यत्र नहीं जाऊंगी। Bhagwan shiv को mata parvati के आगे झुकना पड़ा। शिव बोले, ठीक है पार्वती, मैं इसका कष्ट मिटा रहा हूँ। अगर बाद में कुछ भी गड़बड़ हो गई तो फिर मत कहना, मुझे दोष मत देना। ठीक है भगवान, पहले इसका कष्ट तो दूर करो। तब Bhagwan shiv ने कीड़े को राजा और चींटियों को उसकी प्रजा और एक नगर का निर्माण किया, जिसमें राजा का आलीशान महल था। तब Bhagwan shiv ने कीड़े रूपी राजा से कहा, भाई तू अपना राजपाट संभाल, हम चलते हैं। वह राजा जो कीड़े से बना था बहुत ही घमंडी था और चरित्रहीन भी। वह राजा पा, mata parvati की सुंदरता पर मोहित हो जाता है और पार्वती माँ का हाथ पकड़ लेता है और Bhagwan shiv का भी अपमान करता है कि तू एक योगी वन वन भटकने वाला ब्राह्मण, भला तेरे साथ इस सुंदर स्त्री का क्या काम, इसकी जगह तो इस महल में है, यह तो एक राजा की रानी बनने लायक है, तू चुपचाप यहाँ से चला जा, मैं अपनी रानी इसको बनाऊंगा। Bhagwan shiv ने राजा को तरह तरह से समझाने की कोशिश की कि यह मेरी पत्नी है, तू तो राजा है, तुझे तो हजारों रूपमती मिल जाएंगी। लेकिन राजा तो समझने को तैयार नहीं था। तो Bhagwan shiv ने कहा, ठीक है मैं चलता हूँ, तू इसे अपनी रानी बना। यह बात सुनते ही mata parvati शिव के चरणों में गिर जाती है और कहती है, स्वामी मुझे इस दुनिया दुविधा में छोड़कर मत जाओ।
भगवान बोले, पार्वती, तुम्हें पहले ही समझाया था। माता बोली, हे नाथ, मुझे क्षमा करो जो मैं कर्म सिद्धांत को नहीं समझ पाई। अब मैं समझ गई हूँ कि यह घमंडी और चरित्रहीन है, इसलिए यह पिछले जन्मों का फल भोग रहा है। इसे अनेकों पाप किए होंगे जिससे इसे कीड़ा बनकर भुगतना पड़ रहा है। Bhagwan shiv प्रसन्न हो गए। चाहे पार्वती ने जिद करके इसका कष्ट मिटाना चाहा, परंतु अब वह कर्म के सिद्धांत को समझ चुकी है। फिर Bhagwan shiv ने राजा को पहले जैसा ही कीड़ा बना दिया और प्रजा को चींटियां बना दिया और उनके हाल पर छोड़ दिया। अब फिर से mata parvati और भोलेनाथ प्रसन्नचित मन से घूमने लगे। दोस्तों, आपको यह kahani जरूर पसंद आई होगी तो लाइक अवश्य करें और कैसी लगी कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।